हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आपको बताने वाला हूं आज हम पढ़ेंगे एक्टिव एंड पैसिव वाइस आपको समझना है वाइस को हिंदी में वाच्च कहते हैं यहाँ पर आपकी डिफिनिशन वाइस की दिगर है वाइस इस फॉर्म आफ एबर्व विच सो वेदर वाट इज दिनोट बाई दा सब्जेक्ट ड़्ज संथिंग और इज संथिंग डन तो इट आप इसका एक्जंब बलने के रामा हैल्प्स हरी अब इसको हम इसको हम पैसिव वाइस में कनवर्ट करते हैं हरी इज हैल्प्ड बाई रा एज हम बताएंगे कि आप एसको छेंज करें एक्टिव एशार में दोस्तो यदि आपका सेंटेंस शिंपल प्रेजंट हो तो आपका अब की ब्लीट फॉर्म लगेगी अगिल 1 दोस्तो आपको और आप उन्हेंग करके दिखातें एक्टिव सिप्स में 3 दोस्तों आपका ज इसको यह active wise है अब हम इसको passive wise में convert करेंने वाले हैं इसका structure होगा आपका structure हो जाएगा object plus is mr plus बर्व की third form plus by plus subject इस example से हम इसका बदलते हैं passive wise में तो इसका हो जाएगा आपका आपका हो जाएगा cricket is played by me आपका हो जाएगा cricket is played by me इसका हम passive wise है और इसका active wise I play cricket हो जाएगा दोस्तो आज का वीडियो यहीं तक अगले वीडियो में टे हैं